Hello Capricorns, welcome to my channel Dream Tarot and ये आपके PARTNER की CURRENT FEELINGS के हवाले से रीडिंग है। ये एक TIMELESS READING होगी जो कि आप कभी भी देख सकते हैं और जनरल रीडिंग होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट रीडिंग, देखते हैं कि आपकी क्या मैसेजेस आते हैं, आपके PARTNER की CURRENT FEELINGS के हवाले से क्या मैसेजेस हैं। Okay, Capricorn's person's CURRENT FEELINGS, Capricorn's partners की CURRENT FEELINGS क्या हैं, Capricorn's partners CURRENT FEELINGS. Okay, so underneath जो कार्ड्स हैं आपके लिए हैं eight of pentacles, queen of wand, okay, so judgement, death card, queen of wands and eight of pentacle. So here आपके PARTNER जो है वो रिकन्सिलिएशन चाहते हैं, मेजर रिकन्सिलिएशन, और वो एक ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं। उनके अंदर एक हिम्मत और हौसला आ रहा है, जिसके बाद वो अब अब इस रिलेशनशिप पे वर्कआउट करने के लिए बहुत ज़्यादा विलिंग नज़र आ रहे हैं और उनको वो बहुत ज़्यादा वर्कआउट कर भी रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं अपने आप को, या तो उन्होंने बिजी किया हुआ है या फिर वो इस रिलेशनशिप पे अब वर्कआउट करना चाहते हैं अपनी इस चेंज की वजह से, उनमें चेंज आ रहा है। ओके, सो अदर कार्ड यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल है, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, सेवन ऑफ पेंटिकल है, व्हील ऑफ फॉर्चून। हो सकता है कि आपके पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा इस जो ये जो भी ब्रेकअप है इस इसको बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं इस वक्त में, ठीक है। बहुत ज़्यादा फीलिंग फीलिंग आ रही है उनको कि वो आपके बगैर जो है वो कैसा महसूस करें, बहुत ज़्यादा उदास हैं, उन वो एक अनस्टेबल सिचुएशन से गुज़र रहे हैं और उनके लिए जो है वो सक्सेस हासिल करना हो सकता है मनी वाइज वो बहुत ज़्यादा मेहनत करें लेकिन उनको फाइनेंशियल उतनी ग्रोथ होती नज़र नहीं आ रही। जैसे मैंने कहा कि फाइनेंशियल किसी अप्रूवल का वेट करें या उन्होंने कोई प्रोजेक्ट किया था उसका वेट करें, उसके पे ऑफ का वेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद भी थोड़ी सी फाइनेंशियल क्या कहते हैं अनस्टेबिलिटी फ़ील कर सकते हैं। इसके अलावा ये रिलेशनशिप अनस्टेबिलिटी भी हो सकती है कि वो रिलेशनशिप में अनस्टेबिलिटी फ़ील कर रहे हैं और उन्हें वो सक्सेस नहीं मिल पा रही। सक्सेस हासिल करना उनके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है। ये तो वर्क प्लेस की बात हो गई। अगर love life में देखा जाए तो आपके PARTNER जो है वो इस रिलेशनशिप पे वर्कआउट करना चाहते हैं, रिकन्सिलिएशन चाहते हैं, चेंज चाहते हैं। उनके माइंड में एक बहुत मतलब चाहते हैं कि अब चेंज होना चाहिए रिलेशनशिप में, बहुत हो गया ये जो भी चल रहा था बहुत अरसे से, वो अब इस प्रोसेस को एंड करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। लाइक जैसे यहाँ पे डेथ कार्ड है तो एक बैड साइकिल एंड करके एक नई साइकिल शुरू करने की उनकी एनर्जी है और वो सेकंड चांस भी चाहते हैं, वेटिंग है आपकी तरफ से, बहुत ज़्यादा उनको उम्मीद है, होप है, वो वेट पर हैं कि आपकी तरफ से उन्हें कोई आ, अच्छी न्यूज़ मिलेगी, अच्छा अच्छे सिग्नल्स मिलेंगे, साइंस मिलेंगे और वो एक नई शुरुआत करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, ठीक है। या फिर वो अपने आप में ही कुछ नया शुरू शुरुआत कर रहे हैं, अपनी सेल्फ पे वर्कआउट कर रहे हैं। अगर आप दोनों में कुछ ब्रेकअप सिचुएशन थी तो। Heart to heart conversation, universe उनको जो guidance देना चाहती है, universe उनको जो guidance देना चाहती है वो ये है, heart to heart conversation, honestly discuss your feelings with each other. Like वो कन्वर्सेशन करना चाहते हैं आपसे। उनको universe ने कहा है, ये एडवाइस उनको मिलती होगी या वो अपने माइंड में उनके बार बार ये ख्याल आता होगा कि कोई एंजल उनके दिमाग में ये बात डालने की कोशिश करें कि उनको हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस रिलेशनशिप में, अदरवाइज़ चीज़ें जो है वो ठीक नहीं होंगी। और अगर फ्लर्ट भी कर सक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। Extend your light hearted energy to others. Like अगर वो आपके आपके साथ थोड़ा बहुत जैसे फ्लर्टी एनर्जी लेके आए कुछ उसमें, तो रिलेशनशिप में के जो है वो चांस हो सकते हैं कि इसमें लाइक कुछ पहले से बेहतरी आना शुरू हो जाए। हो सकता है बहुत ज़्यादा इमोशनली डेड रिलेशनशिप हो गया था, तो आपके PARTNER को ये कहा जाता है universe की तरफ से, उनके बात दिमाग में ये बात डाली जाती है कि अपने PARTNER को आपको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, उनको ये एहसास नहीं होना चाहिए कि आप नहीं हैं उनके साथ, इमोशनली अटैच नहीं है। तो उनको कहा जाता है, वो करते भी होंगे आपके साथ ऐसा, ठीक है। या फिर वो दोबारा से फ्लर्ट वाली एनर्जी में भी आ सकते हैं। Engagement, your love life is ascending to the high level of commitment. Like वो इस रिलेशनशिप को एक नेक्स्ट लेवल पे लेकर जाना तो चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा चैलेंजिंग हो रहा है यहाँ पर उनके लिए ये, बट वो करना चाहते हैं, ठीक है। हो सकता है आपका वेट करें आपकी तरफ से किसी सिग्नल का, जैसे मैंने कहा कि आप शायद उनको एक स्टेप आगे नहीं आने दे रहे हैं, तो वो वो तो चाहते हैं, विलिंग है, वो फ्लर्ट भी शायद आपके साथ कर रहे हैं, वो हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करना चाहते हैं। अब देख लेते हैं कि उनकी हार्ट के क्या क्या messages हैं जो उन्होंने कभी आपसे कहा नहीं है, वो क्या कहना चाहते हैं लेकिन वो उनके दिल में ही रह जाती हैं बातें, तो वो क्या messages हैं। I will wait for a sign from you. जैसे कि मैंने कहा कि वो आपकी तरफ से किसी सिग्नल या साइन का वेट करें, तो वो बिल्कुल आपकी तरफ से साइन का वेट कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि आप अगर उन्हें थोड़ा बहुत भी एक जेस्चर दिखा दें, कुछ दिखा दें, तो वो ज़रूर आपकी तरफ भागे भागे आ जाएंगे कमिटमेंट के लिए। I want to tell you how I feel, वो आपको बताना चाहते हैं, जैसे मैंने कहा कि हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करना चाहते हैं वो, ठीक है। वो कैसा फील करते हैं वो आपको बताना चाहते हैं, ठीक है।
I wish I could share my good news to you. हो सकता है वो आपको कोई अच्छी न्यूज़ देना चाहते हैं, उनकी लाइफ में कुछ अच्छा ऐसा हुआ हो जो वो आपको बताना चाह रहे हो। ओके, बहुत कुछ है उनकी लाइफ में बताने के लिए। I wish I could back my words. हो सकता है I could take back my words. हो सकता है कि वो उन्होंने कुछ आपसे कहा हो जो वो नहीं कहना चाहते, अब लाइक उनको रिग्रेट हो रहा हो, अब वो वापस लेना चाहते हैं अपने words. I love you unconditionally, और ये भी कहना चाहते हैं कि वो आपको अनकंडीशनल लव करते हैं। ओके, एक ये भी मैसेज है कि ओके, सो मैसेज तो बहुत हो गए, बट यहाँ पर I don't feel to take that message. Okay, so ये है आपकी reading Capricorn. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.